हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ अधिती स्वागत है आपका अधितीस किचन में आज में आपके साथ शेयर करूंगी सूपर हेल्थी पोहा रेसिपी अगर आप वेट लोस कर रहे हो या फिर आप हेल्दी रहना चाहते हैं तो आप इस रेसिपी को जरू ट्राइ करें आप इसको डि आपको छोटा सा बैल आइकन दिखाई देगा इसे फटाफट से दबा दीजिए इसी से आपको नई वीडियो की अपडेट मिलेगी तो यहां पर एक छोटी कटोरी मैंने पोहा लिया है वाइट यहां फिर ब्राउन दोनों पोहा में से जो भी आपको मिले वो ले ले उसके बरतन आपने नहीं लिया और उसमें पानी रुग गया तो वो जो जो पोहा है आपका बहुती ज्यादा चिपचिपा बनेगा एकदम अलग खिला खिला नहीं बनेगा तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैंने खूप सारा पानी डाल के इसको दो लिया है और पानी भी साथ निचोड़ दूगी इसमें और फिर इसके बाद मैं इसको अच्छे से मिक्स करूंगी हल्दी नमक नीबू आपस में मिक्स हो जाएं अच्छे से और आप देख पा रहे हैं कितना अच्छा बढ़िया खिला-खिला अभी से ही पोहा जो है एकदम खिला-खिला हो गया है और इसमें वाइट वाली चीनी बिल्कुल एड़ना करें बहुत ही अनहल्दी होता है वो ऐसे ही बहुत बढ़िया बनेगा तो इसको रखेंगे साइड में और तड़का लगाते हैं तड़का लगाने के लिए मैंने एक पैन में डाला है वन टीस्पून ऑलिव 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 यूज करें बाकी कोई तेल घी कुछ यूजना करें यहां पर फ्लेम हमें मीडियम रखना है फुल पे नहीं बनाना इसको उसके बाद इसमें मैं डाल दूंगी हाफ टीस्पून राई इसको भी भून लेंगे जब राई हमारे अच्छे से भून जाएगी उसके बाद मैं डाल दूंगी कड़ी पता तो कड़ी पता एट करेंगे यहां पर मैं डाल दूंगी तकरीबन 10 से 12 पते तो कड़ी पता एट कर दिया उसके बाद 1 टेबल स्पून इसमें जाएगा पीनट्स यानि की मुंगफली के दाने 1 टेबल स्पून इसको अच्छे से हमें पकाना है रोस्ट करना है तो रोस्ट करते हुए हमें कहीं पे भी हाई फ्लेम नहीं करेंगे मीडियम तू लोही रखेंगे और इसको दिरे दिरे पकाएंगे तो रोस्ट हो चुके हैं हमारे पीनट्स अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं उसके बाद इसमें मीडियम साइज की एक अनि धाले तो इस बात का दिहान रखें का इसा को निग एक इस को पका लिया है यह देखिए और बहुत जादा भी नहीं तो जैसे करंची करंची सब्सक्राइब कर देखें कितना खिला एक दाना अलग अलग भिखर रहा है बिल्कुल ऐसा ही पोहा हमारा बनकर तयार होगा क्योंक टाइट था फानि हमने रहने नहीं दिया ताकि चिप—चिपán बनेर इतना चबाया ना जाए इतना ज्यादा ताइट हो जाएतफ AM musimy Pस करणा है कर दोनों अब종נिया मिक्स करेंगे मिक्स करते बाइना हो अब良 से चला गाले के 2-3मिनद genuine यह देखिए, इतना बढ़िया हो गया इसका अच्छे से पक गया है मसाले आपस में सारी चीज़े आपस में अच्छे से मिक्स हो चुकी है यह बनकर तयार है यहां पर अब हमें क्या करना है थोड़ा सा धनिया पता मैं इसमें डाल रही हूँ तो यह डाल दिया मैंने तो यहां पर चनी की दाल भी एड कर सकते हैं इसमें आपकी मर्जी है और भी ज्यादा अच्छा पोस्टिक बन जाएगा तो लीजिए तयार हो गया हमारा सूपर हेल्दी पोहा रेसिपी जरूर ट्राइ करें अगर आप हेल्दी रहना चाहते हैं तो इस तरह की रेसिपी करती रहूंगी तो मिलते हैं किसी नई रेसिपी में तब तक हेल्दी खाईए फिट रहिए बाई बाई